Hello everyone and welcome back to your own channel Deep Asset. I hope you are doing well and learning something from our content. तो आप लोगों की रिक्वेस्ट पे आज हम बात करने वाले हैं Option Chain Analysis के बारे में, और हम यहाँ पे ये बात करेंगे कैसे हम ऑप्शन चेन को एनालिसिस करते हुए अपने ट्रेड को कंफर्म करेंगे। मतलब कि अगर आप चार्ट पे आपको बुलिश इंडिकेटर मिल रहा है तो कैसे हम Option Chain Analysis करेंगे कि हम उसे वेरीफाई कर पाए कि मार्केट यहाँ से बुलिश होने वाली है। लेकिन इसके पहले कि हम आज की एनालिसिस को शुरू करें, अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसे ही शानदार वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो हम आ चुके हैं Dhan के प्लेटफॉर्म पे और इस Option Chain Analysis के लिए हम लोग Dhan का यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको दो चीज़ें बेनिफिट्स मिल जाती है। एक तो ऑप्शन चेन आसानी से मिल जाती है किसी भी स्टॉक का या फिर इंडेक्स का, दूसरा यहाँ पे Tradingview का जो आपका प्रीमियम होता है वो भी आपको मिल जाता है। जैसे कि निफ्टी फिफ्टी है, अभी हम इसकी ऑप्शन चेन की एनालिसिस करने वाले हैं तो हम क्या करेंगे, सिंपल आपको यहाँ पर दो चीज़ें दिखाई देगी। एक आपका Tradingview यहाँ पर दिखाएगा, आपको जस्ट इस पर क्लिक करनी है और आपके सामने Tradingview का प्रीमियम प्लेटफॉर्म प्रीमियम जो होता है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे कोई भी ऐड देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि आपको Tradingview के प्लेटफॉर्म पे देखने को मिलता है। दूसरा, आप यहाँ पे जाकर इंडिकेटर्स में अनलिमिटेड इंडिकेटर्स भी यूज़ कर पाते हो। तो अगर आपको Dhan में अकाउंट ओपन करना है तो link is right in the comment section. अगर आप हमारे द्वारा लिंक से करते हैं तो आपको premium Telegram channel में ज्वाइन होने का मौका मिलेगा, जहाँ पर मैं अपनी पर्सनल कुछ स्ट्रैटेजी आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। यहाँ से ऑप्शन चेन को यहाँ पर आप डायरेक्ट चार्ट से बाय और सेल भी कर सकते हो। और ऑप्शन चेन करने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको करनी है राइट क्लिक। राइट क्लिक जैसे ही करोगे आपके सामने कुछ ऑप्शंस दिखेंगे जो कि सिर्फ इस Dhan वाले फीचर्स में दिखेंगे, ना कि Tradingview के मेन मेन प्लेटफॉर्म उस पर नहीं दिखेगा। तो आपको सिंपल यहाँ पे एक ऑप्शन चेन दिखाई दे रहा होगा, सिंपली आप ऑप्शन चेन पे क्लिक करोगे। आप चाहो तो ये सेम ऑप्शन चेन जो आप यहाँ पे ओपन हो रहा है एनएसई के साइड पे भी जाकर देख सकते हो, बट आप अगर आपके पास Dhan की ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है तो आप इसके सामने जस्ट चार्ट के ऊपर ही ऑप्शन चेन को एनालिसिस कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन चेन ओपन हो चुका है निफ्टी फिफ्टी का। यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है निफ्टी फिफ्टी का स्पॉट प्राइस जो कि अठारह हज़ार पाँच सौ चौंतीस चल रही है, और ये मैं जब वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये आपको सैटरडे को रात को साढ़े बारह होने वाले हैं। और यहाँ पे जो एक्सपायरी सिलेक्टेड है वो है आपका एट जून का, मतलब नेक्स्ट वीकली एक्सपायरी सिलेक्टेड है। अगर आप यहाँ से एक्सपायरी को चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट फिलहाल के लिए हम इसे वीकली ही रहने देते हैं। और यहाँ पर आपको दो चीज़ें दिखाई देगी, यहाँ पर कुछ आपको स्ट्राइक प्राइस दिखाई देंगे और यहाँ पे जो अठारह हज़ार पाँच सौ चौंतीस जहाँ पे जिसको हम एटीएम बोलते हैं, एट द मार्केट पे आपको दिखाई देगी। कॉल साइड में अगर आप देखोगे तो जैसे कि यहाँ पे जो ब्लू साइड है ना, अगर आप कॉल साइड देखते हो तो वो आपको इन द मनी कहा जाता है। मतलब ये वाला जो सेक्शन है आपका, इसके ऊपर अठारह हज़ार पाँच सौ चौंतीस के नीचे जितना भी जो सेक्शन है इसके ऊपर जाओगे अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार दो सौ पचास को कॉल साइड में तो आपका इन द मनी होगा। इसके आगे जितना भी सेक्शन है वाइट वाला वो आपका ओटीएम होता है। इन द मनी और ओटीएम मतलब क्या होता है, आउट ऑफ द मनी. इन दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या होता है कि इन द मनी में आपकी इंट्रिंसिक वैल्यू ऐड होती है प्लस टाइम वैल्यू रहती है, जो कि ओटीएम में आपकी टाइम वैल्यू ही सिर्फ रहती है, इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती है। मतलब मार्केट वाले दिन अगर अठारह हज़ार पाँच सौ चौंतीस के नीचे मार्केट एक्सपायर हो जाती है तो ये सारे जो ओटीएम है वो जीरो हो जाएंगे। तो ओटीएम जीरो हो जाते हैं एक्सपायरी वाले दिन पे, इन द मनी मतलब आईटीएम जीरो नहीं होते हैं। पुट साइड में जस्ट आपका अपोजिट होता है, जो आपका जैसे पुट साइड में जो ब्लू साइड है वो आपका इस साइड में है, तो ये जो है इन द मनी है। और आप अगर यहाँ पे बात करो अठारह हज़ार पाँच सौ, अठारह चार सौ, पचास चार सौ, ये आपका ओ टी एम हो जाएगा। तो ये सारे जीरो हो जाएंगे अगर मार्केट एक्सपायर हो जाती है थर्सडे को अठारह हज़ार पाँच सौ चौंतीस पे। तो मैं इस वीडियो को काफ़ी सिंपल रखने की कोशिश करूंगा ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए आसान शब्दों में, लेकिन इसके लिए आपको ऑप्शन के कुछ टर्म से पहले से पता होना चाहिए कि कॉल किसे कहते हैं, पुट किसे कहते हैं। तो उतना मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको पहले से पता होगा। दूसरा यहाँ पे आप देख सकते हो डेल्टा। डेल्टा हम लोग काफ़ी लोगों को काफ़ी समस्या आती है कि सर हम डेल्टा कहाँ पर ट्रैक करें, तो ये आपका डेल्टा यहाँ पे Option Chain में दिख जाता है। बाकी अगर कुछ यहाँ पे आपको ऐड करना है जैसे वेगा हो गया, तो सिंपल आप इस पर क्लिक करोगे तो आप किसी भी चीज़ को यहाँ से रिमूव कर सकते हो या ऐड कर सकते हो। Theta, gamma, vega, volume change, percentage, I V, ये सारी चीज़ भी आप ऐड कर सकते हो, राइट। अब हम बात करते हैं ओ आई। ओ आई मतलब ओपन इंटरेस्ट। ओपन इंटरेस्ट क्या होता है कि कितनी पोजीशन फिलहाल ओपन है, मतलब जनरली जो Option Chain होती है जो भारत में चलता है वो आपको ऑप्शन सेलर द्वारा ही एक तरीके से डिटरमाइन की जाती है। तो अगर मैं बात करूँ तो ओपन इंटरेस्ट मतलब क्या होता है, अभी मार्केट चली है अठारह हज़ार पाँच सौ चौंतीस पे, ठीक है। तो अठारह हज़ार पाँच सौ पचास इसका नेक्स्ट स्ट्राइक प्राइस है, जहाँ पे thirty one point three nine lakh लोगों ने कॉल को सेल कर रखा है। कॉल को सेल कर रखा है मतलब क्या है कि वो मार्केट को लेकर क्या है, बेयरिश है, मतलब thirty one point three nine lakh अठारह हज़ार पाँच सौ पचास पे। वहीं पे आप देखोगे अठारह हज़ार छः सौ पे वन पॉइंट जीरो सेवन करोड़ लोगों ने सेल कर रखा है। मतलब लोगों का मानना क्या है सिंपल सा कि मार्केट जो है इक्स इक्स एक्सपायरी तक अठारह हज़ार छः सौ क्रॉस नहीं करेगी, बट ये हमेशा चेंज होता रहता है। मंडे को आप देखोगे तो ये पूरी तरीके से ड्रामेटिकली चेंज हो जाएगा। तो ये सबसे अच्छा काम करता है एक्सपायरी वाले दिन पे अगर आप Option Chain Analysis करते हो तो। तो one point zero zero seven crore का मानना है अठारह हज़ार छः सौ क्रॉस नहीं करेगी, ये ऑप्शन सेलर हैं और वही मार्केट को रन करते हैं। मतलब यहाँ पे क्या है, फिलहाल के लिए अगर हम देखें तो अठारह हज़ार पाँच सौ पचास वीक्स आपका रेसिस्टेंस है, बट अठारह हज़ार छः सौ आपका स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। वहीं पे अगर हम पुट साइड की बात करते हैं तो अठारह हज़ार पाँच सौ पे आ, देख सकते हो वन पॉइंट जीरो सेवन करोड़ लोगों ने पुट को सेल कर रखा है। मतलब उनका मानना है कि अठारह हज़ार पाँच सौ के नीचे मार्केट नहीं जाएगी, इसके ऊपर ही एक्सपायर होगी। तो अठारह हज़ार पाँच सौ क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो गया। इसके ऊपर आप आओगे तो बाईस लाख लोगों ने अठारह हज़ार चार सौ पचास को बेच रखा है, बयालीस लाख लोगों ने अठारह हज़ार चार सौ को बेच रखा है। तो जो स्ट्रॉन्ग आपका सपोर्ट की बात करें तो अठारह हज़ार पाँच सौ निकल के आती है और स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस की बात करें तो अठारह हज़ार छः सौ निकल के आती है। बाय the way अगर आप मार्केट जो होती है अठारह हज़ार छः सौ की तरफ मूवमेंट करने लगती है और छः सौ पचास पहुंच जाती है तो आप ड्रामेटिकली देखोगे कि ये वाले जो पोजीशन है वन पॉइंट जीरो सेवन करोड़, इसमें से लोग अपनी पोजीशन को कट करेंगे और उसमें ओ आई चेंज होगा। उस समय धीरे धीरे ओ आई चेंज होगा, जिसे आप यहाँ पे देख सकते हो वाई चेंज इन परसेंटेज। तो यहाँ पे क्लियरली आपको देख सकते हो कि seventy six point one four percent यहाँ पे वाई चेंज हुआ है कॉल साइड में, पॉजिटिव में। तो ये चीज़ें होती है। वॉल्यूम देख सकते हो कि वॉल्यूम किस स्ट्राइक प्राइस पे कितना वॉल्यूम अवेलेबल है। तो जो एटीएम के आसपास जितनी भी स्ट्राइक प्राइस होती है तो उसमें वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा होता है। तो अगर आप देखोगे 18,600 पे तो 20.61 करोड़ यहाँ पे वॉल्यूम आई हुई है। वहीं पे अगर आप बात करते हो इसके आगे 18,650 पे तो यहाँ पे 9.06 करोड़ ही वॉल्यूम आई हुई है। जहाँ पे अगर सिग्निफिकेंट चेंज होता है वॉल्यूम के साथ में तो वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या रेसिस्टेंस का काम करता है। ये आपका सिंपल एलटीपी है, लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है कि वो स्ट्राइक प्राइस कितने प्राइस पे चलता हुआ नज़र आ रहा है। तो ये थी कुछ चीज़ें जो Option Chain Analysis पे कुछ टर्म थे जो मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता था। तो ये वीडियो Option Chain के लिए मैं बहुत ही बेसिक बनाया हूँ ताकि आपको थोड़ा बहुत नॉलेज मिल सके। अगर आप चाहते हो कि मैं इसका सेकंड पार्ट भी लेकर आऊँ जहाँ पे मैं बताऊँगा कि ओआई चेंज को देखकर कैसे आप ट्रेड कर सकते हो, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना और इस वीडियो को लाइक करना और कमेंट सेक्शन में जरूर रहेगा कि यस सर हमें वो वीडियोस चाहिए ताकि मुझे पता चल सके कि आपको इस वीडियो की ज़रूरत है। तो मोटा मोटी इस बात को हम ये समझ लें कि जहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आपको सिंपल यहाँ पे देखोगे तो 1.07 करोड़ फिलहाल 18,600 पे ओपन है, तो वो आपका स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। वहीं पे अगर हम बात करें पुट की तो 1.07 करोड़ 18,500 पे ओपन है, तो यहाँ पे ये पोजीशन अभी तक कट नहीं की गई है, तो 18,500 का क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो गया। तो ऐसे हम डिसाइड कर सकते हैं। तो अभी हम मान सकते हैं कि 18,500 से लेकर 18,600 के बीच में मार्केट एक्सपायर हो सकती है। बट चूंकि आज सैटरडे है और मार्केट ऑफ रहेगी तो 4 दिनों में ये Option Chain ड्रामेटिकली चेंज हो सकते हैं। लेकिन अगर आप थर्सडे को एनालिसिस करते हो तो ये काफ़ी हद तक सही रहते हैं। दूसरी बात हम यहाँ पे कहना चाहते हैं कि जो आपका इन द मनी होता है ना, इन द मनी हमेशा आपको कॉस्टली होता है। जैसे 18,500 से का जो प्रीमियम देखोगे 124, वो आपका कॉस्टली होगा। जैसे हम ओटीएम जाएंगे वो वो उतना ही चीपर और सस्ता होता जाएगा, बट ओटीएम में टाइम डिके काफ़ी ज़्यादा होगा, इन द मनी में टाइम डिके नहीं होगा। यहाँ पे एक चीज़ और मैं ऐड कर देना चाहता हूँ कि आपको हमेशा एटीएम के आसपास की ही प्राइस को ट्रेड करना चाहिए अगर आप इंट्राडे में ट्रेडिंग कर रहे हो तो। तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको Option Chain Analysis समझ में आ गई होगी, थोड़ा बहुत तो समझ में आ ही हो गया। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में आकर पूछ सकते हैं, मैं आपके प्रश्नों का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो रिसेंटली मैंने दो स्ट्रेटजी अपलोड किया है, मंथली डेल्टा न्यूट्रल स्ट्रेटजी जिसे मैं कल ही अपलोड किया था, तो एक बार आप इसे जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी है। और दूसरा मंथली बैटमैन स्ट्रेटजी जिसने पिछले 4 महीने में कोई भी लॉस नहीं दिया, इसे भी आप देख लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई एनालिसिस के साथ में। तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching.